क्या आप भी अपना podcast बनाने की सोच रहे हैं तो एंकर ट्राई कीजिए। ये फ्री है। इसमें कई सारे ऐसे टूल्स हैं जो आपको अपने फ़ोन पर और कंप्यूटर पर रिकॉर्ड और एडिट करने की फैसिलिटी देते हैं। आप अपने podcast को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, जिससे इसे स्पॉटिफाई और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर सुना जा सके। डाउनलोड कीजिए फ्री एंकर ऐप या विजिट कीजिए anchor dot F M. Books that speak में आप सभी का स्वागत है। जैसे ही दहाड़ता हुआ सूरज आसमान पर छाया, जंगल में एक नया सवेरा आया। नया सवेरा नए करतब का नया मंच है। आज जंगल कौन सा करतब दिखाएगा? हम्म, जीववाद से प्रेरित ये कहानी गोंड जनजाति की एक सदियों पुरानी मान्यता पर आधारित है, जहां मनुष्य, पशु पक्षी और सूर्य से लेकर चट्टानों तक सब एक जैसे हैं। सुनते हैं कहानी जागा जंगल, original story when a forest wakes up by Pratham Books. कहानी लिखी है Sudarshan Shaw, चित्रांकन Sudarshan Shaw, हिंदी में अनुवाद Vasundhara Bahuguna. कहानी सुना रही है Asawari Doshi.
जंगल जंगल बात चली है, पता चला है ये, चड्डी पहन के फूल खिला है, फूल खिला है। जंगल जंगल पता चला है, चड्डी पहन के फूल खिला है।
बड़ी बड़ी चट्टानों के पीठ पीछे, ऊंघते टीलों के बीच, सुबह सवेरे है मुंह फाड़े, सूरज निकले जैसे शेर दहाड़े। हवा चल रही है मध्यम सरगम, सा नी ध प म ग रे सा। जो तितली उड़ती फुर फुर। जब सूरज उतरा धरती पर, धरती गई उमड़ मचल। पेड़ों की टहनियों ने एक दूजे से फुसफुस कर क्या राज सुनाए। टहनी टहनी पत्ती पत्ती देखे सूरज को मुंह बाए। तभी आसमान में घिर आए बादल के सियाही साए। गरजे बादल गड़ गड़ गड़, बरखा बरसी तड़ तड़ तड़।
चली हवा आसमान से दूर हुआ झाग, बरखा का पानी सारा गया नदी में भाग। फिर शाम आई, चित्रों से सजा अंबर, फूलों से रस रंग लेकर पक्षी उड़े भागे नभ पर। मोटी काली चादर ओढ़कर सूरज सो गया लंबी तान कर। जंगल ने भी तब लेकर झपकी अगले दिन की तैयारी की। क्षितिज में फिर रंग भरने आया, सूरज बहुत दूर नहीं रह पाया। कैसी लगी ये सुंदर कविता रूपी कहानी? अगर आप ये कहानी का वीडियो भी देख रहे होंगे तो कहानी के लेखक ने बनाए हुए सुंदर चित्र देखना न भूलिएगा। तो ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak ये हमारी चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। हमारी Website है www.booksthatspeak.com। मिलते हैं एक और सुंदर कहानी में। धन्यवाद। Bye bye.